हेलो, हाय, नमस्ते, कैसे हैं आप लोग? मैं मनीषा और स्वागत है आपका मेरे YouTube channel makeup with Manisha में। तो आज मैं इस वीडियो में आपके साथ share कर रही हूँ नेचुरल ग्लोई पार्टी या फिर एनी festivemakeup look. आप इसे किसी भी फंक्शन, किसी भी Day makeup look हो या नाइट में भी क्रिएट कर सकते हैं। तो मैंने ये थोड़ा सा नेचुरल टाइप का मेकअप लुक क्रिएट किया है। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले मैंने यहाँ पे हेयर बैंड लगा लिया है ताकि मेकअप करते समय मेरे बाल मेरे फेस पे नहीं आए। और सबसे पहले मैं यूज़ कर रही हूँ गुड वाइब्स का avocado toner. Toner skin hydrate हो जाता है। आपके हाइड्रेशन के लिए स्किन पे कुछ यूज़ करना ज़रूरी है। मैं टोनर यूज़ करती हूँ। उसके बाद मैं यूज़ कर रही हूँ गुड वाइब्स का रोज़ हिप सीरम। वैसे मेरा स्किन ऑयली है इसलिए मैं ज़्यादा यूज़ नहीं करती, थोड़ा सा मैं लेके अपने फेस पे अप्लाई कर लूँगी, अच्छे से हाथ से ब्लेंड कर लूँगी ताकि मेरे फेस को अच्छे से एब्जॉर्ब हो जाए। वैसे मुझे बहुत पसीना आता है, फिर भी मैं थोड़ा सा मॉइस्चराइज़र इसलिए कम यूज़ करती हूँ। मेरे फेस पे तो बहुत ज़्यादा पसीना आता है, आप लोग को भी आता है? बताइएगा ज़रूर कमेंट में। उसके बाद मैं यूज़ कर रही हूँ एन वाई बे का कंसीलर। आई मेकअप करने से पहले ना लिटिल बिट आई को थोड़ा बहुत कंसील करना चाहिए ताकि आई शैडो आपका ना अच्छे से वर्क करे आपके आई लिड पे। तो मैं इसे उंगली की हेल्प से, फिंगर की हेल्प से अच्छे से ब्लेंड कर लूँगी। उसके बाद एक ब्यूटी ब्लेंडर की हेल्प से इसको अच्छे से ब्लेंड कर दूँगी। करूँगी करूँगी वेट। तो चलिए, ये रहा मेरा स्पंज। कहाँ गया, कहाँ गया, कहाँ गया? अरे मेरा दुपट्टा भी बार बार नीचे आ जाता है। मैं अपने बाल को ठीक कर रही थी, मेरा बाल भी पीछे से लूज फील हो रहा था। ये रहा मेरा स्पंज। और अब इसको मैं अच्छे से टैप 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 करके अच्छे से इसका एक्स्ट्रा जो भी होगा एब्जॉर्ब हो जाएगा। उसके बाद मैं फिटमी का कॉम्पैक्ट पाउडर यूज़ कर रही हूँ कंसीलर को सेट करने के लिए। इसको अच्छे से आई पे कंसीलर को सेट कर दीजिए। उसके बाद आई शैडो यूज़ कर रही हूँ, ऑरेंज कलर है। सबसे पहले मैं इसे अपने आई के क्रीज पे अप्लाई करूँगी as a transition shade. Apply करने के बाद इसे अच्छे से ब्लेंड कर लीजिए। आई शैडो को ना ब्लेंड करना ज़रूरी होता है क्योंकि आप ब्लेंड करोगे, अच्छे से ब्लेंड करोगे तभी वो नेचुरल लगेगा देखने में, नहीं तो ऐसा लगेगा जैसे मैंने लेके और एक जगह रख दिया है, तो वो थोड़ा ठीक नहीं लगता, इसलिए ब्लेंड करिए तो अच्छा लगेगा। मैं यहाँ पे एक ब्रश की हेल्प से उसे अच्छे से ब्लेंड कर रही हूँ। उसके बाद मैं ब्लैक आई शेडो लेके अपने लीड के कॉर्नर पे, आउटर कॉर्नर पे अप्लाई कर रही हूँ और इसको अच्छे से ब्लेंड कर लूँगी। जैसे बेस को ब्लेंड करना ज़रूरी होता है, उसी तरह आई मेकअप का भी आई शेडो ब्लेंड होना ज़रूरी होता है ताकि आपको नेचुरल लुक दे, मतलब सटल वाला सोबर सा लुक आए। यार वीडियो बनाने में बहुत मेहनत लगती है, प्लीज़ आप वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा। उसके बाद मैं यूज़ कर रही हूँ गोल्डन ग्लिटरी आई शेडो। इसको मैं अपने मिडिल लीड पे अप्लाई कर रही हूँ, इनर कॉर्नर टू मिडिल। आप यहाँ आई के बीच में अप्लाई करिए, सेंटर में। और इसको भी एक ब्रश की हेल्प से सारे मेकअप जितने आपने आई शेडो अप्लाई किए हैं सबको पार्ट बाय पार्ट ब्लेंड कर दीजिए ताकि सब ना मिक्स मैच लगे, अलग अलग नहीं दिखे। ज़रूरी है इसको मिक्स मैच करना, तब इसका अच्छा सा रिजल्ट आता है। उसके बाद मैं यूज़ कर रही हूँ आईब्रो डिफाइनर पेंसिल और इसे मैं अपने आईब्रो को फील कर रही हूँ। वैसे मेरे आईब्रो है मोटे से, फिर भी मैं मेकअप लुक करती हूँ तो थोड़ा बहुत फील कर लेती हूँ। ब्लैक आई आईब्रो पेंसिल है मेरा और इसको मैं नेचुरल दिखने के लिए लास्ट में मैं ब्राउन आई शेडो लेके थोड़ा सा स्मच कर लेती ताकि मेरा नेचुरल लुक आए। और फिर मैं इसको कंसीलर से इसको डिफाइन कर रही हूँ। इसको कंसीलर को अच्छे से ब्लेंड कर देती हूँ ताकि परफेक्ट हो जाए। <laughs> मेरा कैमरा कैप्चर नहीं ले रहा था, अब मैं ही ले रही रोडा का प्राइमर यूज़ कर रही हूँ। प्राइमर से स्किन स्मूथ हो जाता है, ओपन पोर्स आपका मिनिमाइज हो जाता है ताकि स्किन स्मूथ हो जाए, जिससे आपका बेस फाउंडेशन स्मूथली ब्लेंड हो जाए। तो मैं यहाँ पे फिंगर की हेल्प से बस इसको ब्लेंड कर रही हूँ, ज़्यादा रब नहीं करना है। फिर उसके बाद मैं फिटमी का फाउंडेशन यूज़ कर रही हूँ। इसको लेके अपनी फिंगर की हेल्प से ही टैप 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 करके पहले अप्लाई करती हूँ अपने फेस पे। टैप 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 <laughs> जो भी हो, पहले उसको अप्लाई कर देती हूँ। <laughs> मेरे लिप्स पे चला गया था। उसके बाद मैं इसको ब्यूटी ब्लेंडर के हेल्प से ब्लेंड करूँगी। नेक पे लगाना ज़रूरी है, वरना आपका फेस और नेक दो कलर टोन में चला जाएगा। एक इवन टोन में दिखने के लिए नेक पे अप्लाई करना भी ज़रूरी है, इसलिए आप जब भी मेकअप करो फेस के साथ नेक पे भी अप्लाई करो। उसके बाद मैं इसको डैप टैप टैप करके फिर से स्पंज ब्यूटी ब्लेंडर को ना आप डैप डैप करके ही यूज़ करो।
अगर आप ब्लेंडर को घिस के यूज़ करोगे तो आपका फाउंडेशन अच्छे से ब्लेंड नहीं होगा, आपका मेकअप ना पैची लगेगा, इसलिए आप इसको टैप टैप करके ही यूज़ करिए। तो ब्लेंडर ना हमेशा ऐसे ही यूज़ होता ही है, इसको घिस के यूज़ नहीं किया जाता। ब्रश, अगर ब्रश से आप ब्लेंड करते हो तब उसको आप राउंड बाई राउंड में ब्लेंड करना, और अगर आप ब्यूटी ब्लेंडर यूज़ कर रहे हैं तो इसको ऐसे ही यूज़ किया जाता है, इसको घिस के नहीं किया जाता। तो चलिए इसको मैं ना अच्छे से ब्लेंड कर ले रही हूँ। तब तक आप लोग लाइक का बटन दबा दीजिए। इतना मेहनत करती हूँ, इतना वीडियो बनाने में टाइम लगता है और आप लोग लाइक नहीं करते हैं, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए। अगर अच्छा लगे तो अपने फ्रेंड के साथ शेयर भी करिए। नेक को भी अच्छे से ब्लेंड कर लीजिए, दोनों आपका फेस और नेक एक जैसा लगेगा। इसके बाद मैं यूज़ कर रही हूँ यहाँ पे कंसीलर। आप कंसीलर ना फाउंडेशन लगाने से पहले भी डार्क सर्कल्स है अगर आपके तो वहाँ यूज़ कर सकते हैं, और आप फाउंडेशन लगाने के बाद भी इसको एज अ हाईलाइटिंग के लिए यूज़ कर सकते हैं। दोनों तरीके से यूज़ होता है। इस वीडियो में मैं फाउंडेशन के बाद यूज़ कर रही हूँ, नेक्स्ट वीडियो बनाऊँगी तो मैं पहले भी यूज़ करके बताऊँगी आपको। उसके बाद मैं कॉम्पैक्ट पाउडर से अपने बेस को सेट कर रही हूँ, और फिर यहाँ पे मैं ये हुडा ब्यूटी का सेटिंग स्प्रे है, इसको मैं अपने फेस पे स्प्रे करके और इसको फिर टैप करके स्पंज से सोख ले रही हूँ ताकि जो एक्स्ट्रा होगा वो सेटल हो जाएगा। उसके बाद हाइलाइटर यूज़ कर रही हूँ ब्रोबोन को हाईलाइट करने के लिए, और यहाँ पे मैं अपने दोनों ब्रोबोन को हाईलाइट कर ली हूँ। अब मैं यूज़ कर रही हूँ फेसेस कनाडा का वाटरप्रूफ आईलाइनर, और अभी गर्मी है तो ज़्यादातर वाटरप्रूफ आईलाइनर यूज़ करना सेफ़ होता है, क्योंकि अगर अगर वाटरप्रूफ नहीं होगा तो अगर पसीना आएगा तो आपका आईलाइनर फैल जाएगा, और मुझे तो बहुत पसीना आता है, इसलिए मैं हमेशा वाटरप्रूफ मस्करा हो, आईलाइनर हो, सब वाटरप्रूफ ही यूज़ करती हूँ। और मैं हल्का सा विंग दूँगी अपने आईलाइनर को, लिटिल बिट थोड़ा सा विंग, ज़्यादा नहीं क्योंकि ये ज़्यादा हेवी आई मेकअप नहीं है। और मैं यहाँ पे फेसेस कनाडा का ग्लैम मस्करा यूज़ कर रही हूँ, वाटरप्रूफ है ये भी। इसको मैं अपने आई लैशेस पे अपर और लोअर दोनों पे अप्लाई कर रही हूँ। आज मैं अपने आई लैशेस पे फेक आई लैशेस यूज़ नहीं कर रही हूँ, क्योंकि ये घर का पार्टी और स्पेशली मैं ये वीडियो राखी के लिए बना रही हूँ, इसलिए सब अभी लॉकडाउन चल रहा है तो अपने घर में ही है, कहीं बाहर जाना है नहीं, और घर में ही मेकअप करके नेचुरल होम पार्टी है, होम का फंक्शन है, घर का फंक्शन है, इसलिए आई लैशेस थोड़ा हेवी हो जाता है, इसलिए मैं आई लैशेस यूज़ नहीं कर रही हूँ। ये भी फेसेस कनाडा का ही काजल है।
और ये भी थोड़ा स्मच प्रूफ है क्योंकि और मेरा गर्मी है, काजल स्मच ना हो जाए, इसलिए मैं थोड़ा ब्लैक आई शैडो लेके और अपने आइज़ के नीचे स्मच कर रही हूँ। और लिटिल बिट मैंने ये थोड़ा ऑरेंज और ब्राउन कलर भी लेके स्मच किया है। जो मैंने आई शैडो के क्रीज पे अप्लाई किया था ना, ये वही वाला आई शैडो है जो मैं नीचे भी स्मच कर रही हूँ ताकि मेरा आई मेकअप कंप्लीट लगे, एक जैसा दिखे। अब मैं एक ट्रिक शेयर करती हूँ आपसे। ये ना मैं लिपस्टिक यूज़ कर रही हूँ एज अ कंट्योर। ये मेरा ब्राउन लिपस्टिक है और मेरे पास कंट्योर अभी नहीं मिल रहा था, इसलिए मैं इसको एज अ कंट्योर यूज़ कर रही हूँ। ये मेरा ट्रिक वन है। मैं आपको अपने हर वीडियो में एक ट्रिक देने की कोशिश करूँगी, टिप्स दूँगी, ब्यूटी टिप्स, जिससे आपको मेकअप करना इजी लगेगा। तो मैं यहाँ लिपस्टिक से कंट्यूरिंग कर रही हूँ। एक और है जो मैं अभी आपको देती हूँ। ये मेरा फर्स्ट ट्रिक है और मैं आपको दूसरा ट्रिक बताती हूँ। ये जो आई शैडो ब्राउन कलर का मैंने आपको दिखाया अभी, मैं ब्राउन आई शैडो को एज अ ब्लश यूज़ कर रही हूँ। ये मेरा सेकंड टिप्स है। मैं, मेरे पास पिंक ब्लशर था तो मैं थोड़ा नेचुरल इफ़ेक्ट देना चाहती थी, इसलिए मैं ब्राउन आई शैडो को ही एज अ ब्लश यूज़ की हूँ। और यहाँ पे ये हाइलाइटर जो पैलेट मैं दिखाई थी, ब्रोबोन को सेट कर रही थी, उसी हाइलाइटर पैलेट में से ये हाइलाइटर लेके मैं फिंगर की हेल्प से हाईलाइट की हूँ। ब्रश से थोड़ा ओवर जा रहा था, इसलिए मैं फिंगर से ही हाइलाइटर को अपने फेस पे अप्लाई कर रही हूँ। और ये वही लिपस्टिक है जो मैं कंट्योर के लिए यूज़ की थी। ये वही लिपस्टिक है जो मैं अपने लिप्स पे अप्लाई कर रही हूँ। ये थोड़ा ग्लॉसी लुक देता है, मैट नहीं है। और मैं अपने इयरिंग लगा ली हूँ, तो मेरा फाइनल लुक अब क्रिएट हो चुका है। मेरा मेकअप कंप्लीट हो गया है। अब अब मैं अपने बाल को सेट कर रही हूँ। मैं, मैं कोई ज़्यादा हेयर स्टाइल नहीं बनाई हूँ, नॉर्मल से मैं बाल ओपन करके बस सेट कर ली हूँ। ये रहा मेरा फाइनल लुक। कैसा लगा बताइएगा कमेंट में। उम्मीद करती हूँ आपको पसंद आया था। ये मैं अभी इससे पहले ब्राउन लिप्स ग्लॉसी था और ये मेरा रेड मैट लिपस्टिक है। तो मैं दो लिपस्टिक सेट इस वीडियो में दिखाई हूँ और दो लिप्स के साथ लुक हुआ। तो आपको जो अच्छा लगे, मैट रेड के साथ भी ये अच्छे से जा रहा था क्योंकि आई सिंपल है, इसलिए मैं लिप को बोल्ड रख सकती हूँ। Thank you for watching. कैसा लगा बताइएगा। Thank you.